नमस्कार दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि यूट्यूब का जो एंड काड है या फिर एंड स्क्रीन भी खहा जाता है उसको कैसे इस्तमाल करें यह नयाया फूचर है जो शायद सबीस चैनलों में अब तक नहीं है और अगर आपके यूट्यूब चैनल में यह है तो आप अभी देख करते हैं कि इसको कैसे इस्तमाल करें तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपको यहाँ पे वीडियोज वीडियो मैनेजर में जाना है फिर आप दो तरह से इसको इस्तमाल कर सकते हैं एक है कि आप यह एडिट जो है एडिट एडिट बटन पे क्लिक कर सकते हैं या फिर आप अपने आप जो है इसको ड्रॉप डाउन है इदर ये ड्रॉप डाउन पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आपको ये option दिखेगा end screen and annotations तो ऐसा भी आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि ये edit option इस्तमाल करके देखते हैं तो आप इसमें क्लिक कीजिए edit इसके बाद आपको यहाँ पर दिखेगा ये end screen and annotations इसके ऊपर ठीक करना पड़ेगा आपको तो आप ये आपका screen ऐसे दिखेगा आप इसले देखेंगे एक blue line है blue area है इसी इसको grid बोलते है आप ये active area है इसी पर आप annotations डाल सकते हैं तो इसके लिए आपको कैसे करना है कि यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं add element add element पर आप click कीजिए तो आपको बहुत सारे options मिलेंगे ये है video and playlist आप video या फिर playlist जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है ये add कर सकते हैं या फिर आप subscribe button add कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर add हुआ है या फिर आप दूसरा कोई भी channel को promote कर सकते हैं या फिर एक website को जो है link कर सकते हैं और आपको याद रखना है कि अगर आपको ये जो option है ये जो subscribe या जो चैनल या फिर ये link ये option इस्तमाल करना है तो ये वीडियो को link करना बहुत जरूरी है ये इसको नहीं link किया तो आप ये जो options है इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो हम पहला देखते हैं कि ये वीडियो या प्लेलिस कैसे अड़ करें तो इसके लिए इसके उपर आप फिक पीछे create तो यहाँ पर आपको ये options रहेंगे आप चूज कर सकते हैं एक है कि most recent upload या या आपका जो most recent वीडियो है वो लिंक कर सकते हैं next है best for viewer ये सबसे अच्छा option है इसका मतलब है कि जो आपके वीडियो को जो viewer अभी देख रहे हैं उनके search history उनके viewership history के मताबिक आपका जो सबसे अच्छा वीडियो उनको suit होगा वो दिखेगा यानि कि अगर आपका beauty channel है और लोगों को और जो इंसान भी ये वीडियो देख रहा है उसको skin के वीडियो बहुत पसंद है तो skin के उपर आपके जो भी दूसरे वीडियो हैं वो ही दिखेंगे या नेल या makeup का वीडियो नहीं दिखेगा और दूसरा है ये कि आपको एक playlist को या फिर वीडियो को जो आपका मनपसंद वीडियो है वो select कर सकते हैं तो मैं इसमें अभी most recent upload select करने वाले हूँ and create element जो है यहाँ पे इसपे click करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह इधर add हो जाता है तो आपको क्या है कि इसको अभी shift करना है या आपको यहाँ पे कहीं पे भी इस grid में ही आप इसको रख सकते हैं इस grid के बाहर नहीं रख सकते हैं तो आप जो भी आपको अच्छा लगे वो जगर पे रख सकते हैं अगर आपको थोड़ा बड़ा करना है तो बड़ा कर सकते हैं छोटा नहीं हो सकते हैं यह default size है इसका इससे छोटा नहीं हो सकते हैं तो आप इधर इसको रख सकते हैं फिर अगर यह लाल हुआ तो अगर यह एक दूसरे वीडियो पे है तो यह दर लाल दिखेगा इसका मतलब है कि ओवलाप हो रहा है यह कर नहीं सकते हैं तो आप इसको सेपरेट ही रखते फिर आपको इसमें सेटिंग्स भी है आपको इसको सबसे पहले सब्सक्राइब जो है वो दिख सकता है फिर बैस को व्यूवर फिर मोस्ट रिसेंट अपलोड इसके लिए आप यहाँ पे जो टाइम लाइन है इसमें इसको शिफ्ट कर सकते हैं तो यह लास्ट ट्वेंटी मिन कीमम लेंथ में रखना पड़ेगा आप 5 सेकंड्स से कम नहीं कर सकते हैं यह कई पे भी आपके टाइम लाइन में 20 सेकंड्स के लिए रख सकते हैं तो आप इसको ऐसा शिफ्ट कर सकते हैं तो अभी हम इधर तुल्जिव में देख सकते हैं कि कैसे दिखेगा तब देख सकते हैं, तीनों एक टाइम आ आ गए, हम आप इसको adjust भी कर सकते हैं, तो फिर हम इसको ये बाद में ला सकते हैं, subscribe, सबसे पहले ये दिखा सकते हैं, ये भी बाद में ला सकते हैं, ये best for viewer सबसे पहले ला सकते हैं, फिर इसको preview करके देखते कैसे आएगा, तो पहले best for viewer आया, इसके बाद most recent, फिर इसके बाद सबस्क्रिप्शन और फिर मैंने इनका सबस्क्रिप्शन भी रखा हैं या पर, तो ये बाद या पर अगर कोई क्लिक करेंगा तो subscribe option आएगा, तो अगर आपको ये setting पासं है, तो आप save कर सकते हैं, मैं इसको थोड़ा और register करना चाहते हो, इसका scene height रखोंगी यहाँ पर और ये अभी फिर save preview करके, तो मैं ये फिर फिर preview करने वाली हूँ, तब अगर आपको ये अभी setting पसंद आया, तो फिर आप इदर save पर क्लिक कर सकते हैं, तो ये save हो जाएगा, अभी देखते हैं कि एक और जो है important आपको जो ध्यान में रखना है, वो है कि अगर अमारा ये जो वीडियो है, अगर मुझे इस पे भी एड़ से end screens डालना है, तो मैं यहाँ पर जो है click कर सकती हूँ, end screen and annotations, यहाँ पर, यहाँ फिर edit पर click करके, वो option फिर से आता है, so edit, info and settings, यहाँ पर आप तो देखेगा यह option उपर, तो आप यहाँ से भी ले सकते हैं, बट अभी देखेंगे कि इस वीडियो पर मैं annotations, end screen नहीं डाल सकती हूँ, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है, कि मेरा जो aspect ratio है, वो ठीक नहीं है, the end screen tool currently supports aspect ratio of 16 is to 9, अगर 16 is to 9 से कम जो है, आपका वीडियो का aspect ratio, तो यह आप feature enable नहीं कर सकते हो, इस्तमाल नहीं कर सकते हो, और दूसरा जो विशेश बात है, कि अगर आप end screen इस्तमाल कर रहे हो, तो फिर आप annotation इस्तमाल नहीं कर सकते हो, अगर annotation इस्तमाल कर रहे हो, तो end screen नहीं इस्तमाल कर सकते हो, तो वो ध्यान में रखना है आपको, तो यह जो annotation है, वो mobile phone पे नहीं दिखता है, तो but end screen जो है, वो mobile phone पे भी दिखेगा, तो मेरे हिसाब से यह better है, आपको इस्तमाल करने के लिए end screen, तो आप अपने हिसाब से इस्तमाल कर सकते हो, हम लोग फिर से और एक बार देखेंगे, कि इसमें कैसा end screen नाना है, आपको यहाँ क्लिक करना है, आप वीडियो या प्लेयलिस्ट एड़ कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे best for viewer पहले डालूँगी, तो यह ऊपर इदर आएगा, तो फिर मैं इसको जहाँ पे रखता है, वहाँ adjust करूँगी, फिर दूसरा element डालूँगी, जो है कि most recent upload, फिर वो भी उपर इदर दिखेगा, तो मैं जहाँ पे रखना है, महाँ पे adjust करूँगी, फिर तीसरा element है, मैं मुझे subscribe डालना है, तो यहाँ पे आएगा, तो मैं इदर रखने वाली हूँ, अगर चलिए तो आप किसी और के channel को भी promote कर सकते हैं या फिर अपना खुद का दूसरा channel भी promote कर सकते हूँ, and you can link to an approved website, तो यहाँ पे अगर आपने enable किыт अ है कोई भी associated website अपने channel settings पे, यहाँ पे, अब देख सकते हो channel settings यहाँ पे अगर आपने कोई भी website enable किया है, associated website तो आप उसको link कर सकते हो, यहाँ या फिर आपका जो भी merchandise site है, जो भी approved है, उसको link कर सकते हो, या आपका जो crowdfunding site है, उसको link कर सकते हो, तो मुझे ये कुछ भी नहीं करना है, तो मैं cancel करने वाली हूँ, अब ये preview कर सकते हो, कि कैसा दिख रहा है, और पसंद है, तो फिर आप इसको save कर सकते हो, ये save हो जाएगा तो ये था YouTube में, आप end card जो है, या end screen कैसे इस्तमाल कर सकते हो, तो आप इस्तमाल करके देखिए, और comment, इस वीडियो के नीचे comment कीजिए, अगर आपको ये पसंद आया, और ये जो है, ये feature बहुत ही आसान है, और बहुत ही effective है, आपके conversions, and click through our video reviews बढ़ाने के लिए, तो जरूर ये इस्तमाल केजिए, ये पहले बहुत मुश्किल था ये करना, आपको अपने एडिटर में करना पड़ता था, अभी YouTube मने ये बहुत आसान कर दिया है, creators के लिए, ये बनाना, तो thank you very much for watching and please do subscribe.